दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता दूं आज की खबर कुछ खास है। 23 अगस्त को 1988 EG नाम का ulkapind शाम को 8:18 पर हमारी धरती से काफी नजदीक से होकर गुजरने वाला है। दोस्तों, इस ulkapind का आकार 430 मीटर से लेकर 960 मीटर यानी 1 किलोमीटर जितना डायमीटर वाला यह ulkapind 23 अगस्त को रात को 8:18 पर यह ulkapind हमारी धरती से काफी कम दूरी पर से गुजरेगा। दोस्तों, near earth object की लिस्ट में इस ulkapind के बारे में सारा डिटेल आप यहां पर देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस ulkapind के बारे में कि आखिर 23 अगस्त को यह ulkapind हमारी धरती से कितनी दूरी से गुजरेगा और इससे कितना खतरा हमारी धरती को है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस अंतरिक्ष में एक एप्पल के आकार से लेकर हजारों किलोमीटर बड़े ulkapind भी हमारे इस अंतरिक्ष में मौजूद है। लेकिन कभी कभी ये ulkapind अपने ऑर्बिट पीरियड के दौरान हमारी धरती के इतने नज़दीक आ जाते हैं कि इनसे हमारी धरती से टकराने का खतरा बना रहता है। ऐसा में 23 अगस्त को 1988 EG नाम का ulkapind हमारी धरती से काफ़ी नज़दीक से होकर गुजरने वाला है और वैज्ञानिक हैरान है इसके आकार को लेकर, क्योंकि इसका डायमीटर 1 किलोमीटर से भी बड़ा है। जी हाँ दोस्तों, इसका आकार वैज्ञानिकों के अनुसार 430 मीटर से लेकर 960 किलोमीटर तक हो सकता है, यानी कि लगभग 1 किलोमीटर। और इतना बड़ा ulkapind जब हमारी धरती से टकराता है तो तबाही भयानक हो सकती है। दोस्तों, छोटे ulkapind जब हमारी धरती के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो हमारी धरती को कोई ज़्यादा खतरा नहीं होता है, लेकिन जब बड़ा ulkapind हमारी धरती के एटमॉस्फेयर में एंटर करता है तो हमारी धरती तक पहुंचने में वह कामयाब हो जाता है और भारी तबाही मचाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि 1988 EG नाम का इस ulkapind के ऑर्बिट पीरियड को आप देख सकते हो कि किस तरह से हमारी धरती के नज़दीक बढ़ रहा है। समय के साथ धीरे धीरे अपने ऑर्बिट पर आगे बढ़ता हुआ यह हमारी धरती के काफ़ी नज़दीक से गुजरेगा। 23 अगस्त शाम को 8:18 पर यह हमारी धरती से सबसे कम डिस्टेंस पर मौजूद होगा। दोस्तों, हाल ही में नासा की तरफ से आई नई अपडेट के अनुसार यह ulkapind अपने ऑर्बिट पर इसी तरह से आगे बढ़ता रहा तो हमारी धरती से एक अनुमानित दूरी पर से सफलतापूर्वक गुजर जाएगा, लेकिन इसकी दिशा में हल्का सा भी परिवर्तन होता है तो यह हमारी धरती के लिए खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि यह हमारी धरती से सीधे आकर टकरा सकता है। दोस्तों, हमारी धरती के वायुमंडल में प्रवेश करने के बाद में हमारे धरती का गुरुत्वाकर्षण बल इसे अपनी ओर आकर्षित कर सकता है और अगर ऐसा हुआ तो यह हमारी धरती के लिए खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि उसका डायामीटर काफ़ी बड़ा है और छोटा ulkapind अगर हमारे वायुमंडल में प्रवेश करता है तो हवा के घर्षण से जलकर नष्ट हो जाता है। लेकिन यह ulkapind अगर हमारे वायुमंडल में प्रवेश करता है तो हमारी धरती पर भारी तबाही मचा सकता है। इसे लेकर वैज्ञानिक परेशान हैं। दोस्तों, अंतरिक्ष की तरफ से आने वाले खतरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करें।